जै मातादी, आज हम बात करेंगे केतू के पित्तरदोश के बारे में, कि आखिर किन कारणों के कारण केतू का पित्तरदोश कुंडली के अंदर जनम लेता है? जो इनसान कुत्ते को मारता है, या जान से मरवा देता है, या खुद उसको पीट-पीट करके मारता है, ऐसे लोगों के गरों के अंदर केतू की बहुत ज़्यादा खराबी होती है, और आने वाली पीडियों में केतू के हमेशा खराब परबाव रहते है, यानि के जिसको हम पितर दोश भी जो है वो कहते है, या फिर किसी दुश्मनी के चलते जो लोग दूसरों के बेटे को मरवा देते है, चाहे वो किसी भी तरह से मरवाए, तो ऐसे लोगों की कुड़ियों में भी कुते को मारना या किसी की ऑलाद को मारना, ये जोग जो बनता है, ये केतू का बहुत बियानक रूप बनता है और जिसको केतु का पितर शराब भी बोला जाता है अगर ये कुल्डी के अंदर बन जाए फिर इनसान को जीवन के अंदर बहुत तकलीफे देखने को मिलती है जिसमें सबसे पहले तो उसके गर के अंदर या आने वाली पीडियो में आलाद हो ना हो पाना जनके अलाद ना हो पाना या फिर अलाद होते हुए भी उसका सुखना मिलना अलाद तंग करे या अलाद को शरीरी कोई ना कोई बहुत जादा कस्ट रहे या अलाद इतनी नलायक निकले के वो अपने जीवन के अंदर काम्याब ना हो पाए या आपको सुखना सबसे पहले तो ये खराबी, दूसरी खराबी, ऐसे लोगों के समय समय पर बदनामिया बहुत होती है, मान समान बहुत अच्छा बन नहीं पाता, बीना वजा के allegations लगते है, जूठे अरोप लगते है, चाहे ऐसे लोगों से कुछ ऐसी गलतिया हो जाए, जिसके करण समाज के अंदर बदनामी देखने को मिले, तीसरी चीज, ऐसे लोग जो होते है, उनकी ठिंकिंग हमेशा ही नेगटिव रहती है, कोई भी काम करने लगे है, उससे पहले हमेशा नेगटिव सोच रहना, अगर किसी काम में पैसा लगाना है, तो मन में एक अजीब सा डर बना रहे, न और नेगटिविटी के चलते, ऐसे लोग जीवन के अंदर रिस्क ले नहीं पाते, और बहुत जादा आगे बढ़ नहीं पाते, हमेशा नेगटिव सोचते रहते हैं, कुछ लोगों की तो नेगटिव ठिंकिंग के कारण अपने गरों में कलेश भी करते हैं, जैसे बच्च लोगों के लिए अपने मन में नेगटिविटी रहना या ये सोचना के दूसरे लोग हमारे लिए हमेशा बुरा ही सोचते हैं, जिसके कारण संबंद खराब होते चले जाना और मानसमा ना बढ़ पाना, और साथ ही ऐसे लोगों को किसी भी तरह से कमर, पाउं या रीड की ह लड़ी या गुप तांग से संबंदी दिक्कते भी रहती है, किसी भी तरह से एक्सिरेंट हुआ जिसमें टांग तूट गी, जिसमें चलने के लाइक ना इनसान रहा, या किसी भी तरह से कमर के अंदर ऐसी ऐसी तकलीफे रहना, जिसमें चलने में प्रॉब्लम आना, ये चितनी भी खराबिया है ये सारी केतु देव की खराबिया है और साथ ही जिन लोगों को अपने दमादों का सुख नहीं मिलता यानि कि लड़कियों के पती के साथ समंद अच्छे नहीं है दमादों से समंद अच्छे नहीं है और उनकी बेटिया अपने ससुराल में सुखी न नहीं रहती दमाद अच्छे नहीं होते ऐसे लोगों की कुंडियों में भी कितु देव खराब होता है तो अगर आप इन चीजों के उपाए करके चलते हो जो अभी मैं आप सबको बताने जा रहा हूं वो अगर आप उपाए करके चलते हो तो ये सारी चीजे ठीक होंगी दमा से एक ही दिन में ब्रसपतिवार के दिन सो कुतों को खाना बरपेट जरूर खिलाईए मात्र अगर आप यहीं उपाए कर देते हो तो ये सारी तकलिफे आपके जीवन से दूर होंगी इसी तरह से हम और भी विश्यों पे चर्चा करते रहेंगे इजाज़ दीजे जया